जाने माने पंजाबी काहप दलेर महन्じ को पंजाब की एक अदालत ने मानव तसकरी मामले में दोशी करार दिया है मीडिया रिपोर्ट्स की माथने तो इस मामले में दलेर महन्じ को दो साल की सजा भी सुनाई गई है खबरों की मानिय तो अदालत ने दलेर महन्दी को दो साल की सजा सुनाई है साल 2003 में इन्हें मानव तसकरी मामले में आरोपी बनाया गया था और आज अदालत की ओर से फैसला आने के बाद पुलिस ने इन्हें हिरासत में ले लिया है गौरतलब है कि साल 1998 और 99 के दोरान दलेर महन्दी और उनके भाई दो बार अमेरिका में शो के लिए गए थे और इस दोरान उनकी टीम भी उनके साथ मौजूद थी मीडिया रिपोर्स की माने तो इस दोरान उनकी ने दस लोगों को गैर कानूनी तरीके से वहाँ पर छोड़ दिया था साल 1999 में भी कुछ ऐसा ही हुआ था जबकि दोनों भाई अमेरिका गए थे तो इस दोरान तीन लड़कों को न्यूजर्सी में की छोड़ कर आ गए थे इसके अलावा एक अभिनेत्री के साथ तीन लड़कियों को सेन फ्रैंसिसको में छोड़ दिया गया था ये बात मीडिया रिपोर्स में सामने आ चुकी है देश और दुनिया की ताज़तरीन खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ना बिलकुल भी ना भूले ताकि आप तक पहुशता रहे हमारा हर लेटेस्ट अपडेट